क्योंकि वही उसके साथ टक्कर के कंपटीशन दे सकता है और कोई नहीं।
अर्शी ऐसी है, रुबीना जैसी है, जो है मुंह पे मुंह फटे, पीछे कुछ नहीं है, जो भी गेम खेल रही है वो सामने खेल रही है, पीछे नहीं खेल रही। तो ये दो जन शायद लगता है दोनों फिनाले में जाएंगे।
क्योंकि वो ऑलराउंडर है, वो खेलता भी है और वो मतलब टास्क वगैरह में अच्छा करता है और मतलब बस ऑलराउंडर है, इतना मुझे पता है।
क्योंकि काफ़ी बार उन्होंने ऐसा ट्राई किया है कि उनकी टक्कर बराबर लेवल में आया है उनके, जितना बार रुबीना जी उनके सामने आई हैं उस हिसाब से वो मुझे लगता है कि राहुल वैद्य उनको टक्कर दे सकते हैं।
मुझे लगता है कि एजाज़ उनकी राह कठिन बना सकता है और एजाज़ जो है जैसा है वैसे ही बात करता है, जो राइट है उसके साथ हमेशा खड़ा रहता है।
राहुल है, क्योंकि राहुल एक स्ट्रांग है और लेकिन कितना भी करने से रुबीना को कुछ इफेक्ट नहीं होगा क्योंकि वो खुद स्ट्रांग है।
सबसे पहले तो Fifafooz में आपका बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगी।
जी।
तो हमने कल जैसे देखा सलमान खान ने कंटेस्टेंट को एक बोला कि आप किसी एक कंटेस्टेंट का नाम चूज़ करिए जिसकी राहों में आप सबसे ज़्यादा कांटे बिखेरना चाहते हैं। तो हमने देखा राहुल, एजाज़ और अर्शी ने रुबीना का नाम लिया। तो क्या लगता है आपको इन तीनों में से कौन है जो सबसे ज़्यादा उनकी राह मुश्किल बना सकता है या उनकी राह में कांटे बिखेर सकता है?
एजाज़ खान।
एजाज़ खान, ऐसा क्यों लगता है आपको?
क्योंकि वही उसके साथ टक्कर के कंपटीशन दे सकता है और कोई नहीं।
तो एजाज़ आपको घर में ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लगते हैं?
जी हाँ।
अच्छा, तो उनकी गेम आपको बहुत ज़्यादा पसंद है घर में?
जी।
तो अगर मैं आपसे पूछूं कि जैसे हमने देखा कि घर में जो है राहुल, एजाज़ और अर्शी तीनों ने रुबीना को टारगेट किया, तो क्या लगता है आपकी इसकी गेम पर कितना फ़र्क पड़ने वाला है रुबीना की? क्या वो स्ट्रांग होंगी या वो वीक पड़ जाएंगी अब?
नहीं नहीं, वो वीक पड़ेगी नहीं, वो बहुत स्ट्रॉन्ग कंटेनर है, उसको कुछ नहीं होगा।
तो घर में आप किसको सपोर्ट करती हैं, किसको चाहती हैं कि वो Bigg Boss जीते?
रुबीना या एजाज, दोनों में से कोई भी।
ऑल द बेस्ट बोल दीजिए एक बार।
All the best both of you.
Thank you so much.
It's okay.
सबसे पहले तो Fifafooz में आपका बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगी।
Thank you so much.
तो कल जैसे हमने देखा सलमान खान ने कंटेस्टेंट को एक टास्क दिया कि आपको किसी एक इंसान को चूज़ करना है जिसकी राह में आप कांटे बिखेरना चाहते हैं। तो हमने देखा राहुल, एजाज़ और अर्शी ने रुबीना का नाम लिया। तो आपको क्या लगता है कि कौन है जो सबसे ज़्यादा रुबीना की राह में कांटे बिखेर सकता है या उनको टक्कर दे सकता है गेम में?
वो है अर्शी खान। अर्शी खान सबसे टफ कंटेस्टेंट है।
तो क्यों लगता है आपको अर्शी खान, ऐसा क्या क्या लगता है कि आपको जिसकी वजह से आपने सोचा कि वो ज़्यादा बेहतर गेम खेलती है, वो रुबीना को टक्कर दे सकती है?
अर्शी ऐसी है, रुबीना जैसी है, जो है मुंह पे मुंह फटे, पीछे कुछ नहीं है, जो भी गेम खेल रही है वो सामने खेल रही है, पीछे नहीं खेल रही। तो ये दो जन शायद लगता है दोनों फिनाले में जाएंगे और इसमें विनर बनेगी रुबीना।
तो अभी जैसे हमने देखा कल सब मिलकर रुबीना को टारगेट कर रहे थे, तो क्या लगता है कि अब रुबीना की गेम पर कितना फ़र्क पड़ेगा? क्या वो स्ट्रांग होंगी या वो वीक हो जाएंगी?
रुबीना कभी वीक नहीं होगी। रुबीना उससे कांटे बिछाने से ज़्यादा भी उससे ज़्यादा वो स्ट्रांग बनेगी रुबीना।
तो लगता है रुबीना घर में स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट है?
यस, रुबीना है।
तो अगर मैं पूछूं कि आप किसको सपोर्ट करती है, किसको चाहती है वो Bigg Boss का विनर बने, तो कौन होगा वो?
हम तो एजाज़ को चाहते हैं, लेकिन बनेगी विनर रुबीना।
Thank you so much.
Welcome.
सबसे पहले तो Fifafooz में आपका बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगी।
Thank you.
जैसे कि कल हमने देखा सलमान खान ने घर वालों को एक टास्क दिया जिसमें उन्होंने बोला कि आपको किसी एक कंटेस्टेंट के आगे उसकी राहों में कांटे बिखेरने हैं। तो हमने देखा कि राहुल, एजाज और अर्शी ने जो है रुबीना की राहों में कांटे बिखेरे। तो आपको क्या लगता है कि इनमें से कौन है जो सबसे ज़्यादा रुबीना की राहों में कांटे बिखेर सकता है या उसको टक्कर दे सकता है?
राहुल वैद्य।
राहुल वैद्य। क्यों लगता है आपको ऐसा?
क्योंकि वो ऑलराउंडर है, वो खेलता भी है और वो मतलब टास्क वगैरह में अच्छा करता है और मतलब बस ऑलराउंडर है, इतना मुझे पता है।
अच्छा लगता है।
अच्छा लगता है वो।
अच्छा, तो हमने जैसे कि देखा कि कल तीन चार लोगों ने रुबीना की राहों में जो है वो कांटे बिखेरे, तो क्या लगता है आपको कि अब वो कमज़ोर पड़ जाएगी या उसका गेम और स्ट्रांग होगा? कैसा लगता है?
स्ट्रांग होगा, स्ट्रांग होगा उसका गेम।
स्ट्रांग होगा। मतलब आपको लगता है अब वो कमज़ोर नहीं पड़ेगी?
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं पड़ने वाली कमज़ोर।
अच्छा, तो घर में आप किसको सबसे ज़्यादा सपोर्ट करती हैं और किसको आप चाहती हैं कि वो जीते Bigg Boss?
मैं तो चाहती हूँ अली या एजाज़, इन दो में से एक।
ऑल द बेस्ट बोल दीजिए।
All the best.
Thank you so much.
Mention not.
सबसे पहले तो Fifafooz में आपका बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगी।
Thank you.
तो जैसे कि कल हमने देखा सलमान खान ने कंटेस्टेंट्स को एक टास्क दिया कि आपको किसी एक कंटेस्टेंट की राहों में कांटे बिखेरने हैं और हमने देखा कि राहुल, एजाज और अर्शी ने रुबीना की राहों में कांटे बिखेरे। तो आपको क्या लगता है कि कौन है इन तीनों में से जो सबसे ज़्यादा रुबीना को टक्कर दे सकता है या उसकी उनकी जो राह है वो कठिन बना सकता है?
राहुल।
राहुल।
यस।
क्यों लगता है आपको ऐसा?
क्योंकि काफ़ी बार उन्होंने ऐसा ट्राई किया है कि उनकी टक्कर बराबर लेवल में आया है उनके, जितना बार रुबीना जी उनके सामने आई हैं उस हिसाब से वो मुझे लगता है कि राहुल वैद्य उनको टक्कर दे सकते हैं।
अच्छा, तो हमने देखा कि कल जो है तीनों जो कंटेस्टेंट थे, सबसे ज़्यादा जो कंटेस्टेंट थे उन्होंने रुबीना की राहों में जो कांटे बिखेरे। तो आपको क्या लगता है कि अब रुबीना का गेम पे, इस पे रुबीना की गेम पे क्या फ़र्क पड़ेगा? क्या वो स्ट्रांग होगी या वो वीक पड़ जाएंगी?
मेरी नज़र में वीक पड़ेंगी। स्ट्रॉन्ग तो हाँ, स्ट्रॉन्ग तो मुश्किल ही है। यस, राहुल वैद्य के मुकाबले।
तो अगर मैं पूछूं कोई एक कंटेस्टेंट जो आपको पसंद है या आप चाहती हैं कि वो जीते Bigg Boss, तो वो कौन है?
Rahul Vaidya. Yes.
All the best बोलना चाहेंगी आप Rahul?
या all the best Rahul Vaidya ji.
Thank you so much.
Thank you.
हो गया। सबसे पहले तो Fifafooz में आपका बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगी।
Thank you.
अभी कल जैसे हमने देखा सलमान खान ने घर वालों को एक टास्क दिया जिसमें उन्होंने बोला आपको किसी एक कंटेस्टेंट की राह में कांटे बिखेरने हैं। तो हमने देखा कि राहुल, एजाज और अर्शी ने जो है रुबीना की राहों में कांटे बिखेरे। तो आपको क्या लगता है कि इन तीनों में से कौन है जो सबसे ज़्यादा रुबीना को टक्कर दे सकता है या फिर उसकी राह कठिन बना सकता है?
मुझे लगता है कि एजाज़ उनकी राह कठिन बना सकता है और एजाज़ जो है जैसा है वैसे ही बात करता है, जो राइट है उसके साथ हमेशा खड़ा रहता है और किसी भी वीक कंटेस्टेंट को वो वीक है वैसा दिखाता नहीं है और उनको हमेशा हेल्प करता है।
तो आपको लगता है उनकी पर्सनैलिटी जो है वो एकदम ट्रू है घर के अंदर?
It's very true, या।
तो अभी हमने देखा जैसे कि रुबीना है, उसको उनकी राहों में सबसे ज़्यादा कांटे बिखेरे गए, तो अब क्या लगता है उनकी गेम पर कितना फ़र्क आएगा, वो आगे स्ट्रांग होंगी या वीक हो जाएंगी?
जैसे अभी बहुत सारे जन उसको राह में कांटे बिछाना चाहते हैं तो वैसे तो उसकी गेम स्ट्रांग होती जा रही है दिन ब दिन तो और स्ट्रांग हो जाएगी वो।
अच्छा, हाँ, उन्होंने ये भी बोला कि थैंक यू सो मच मेरी राहों में कांटे बिखेरने के लिए, आप मुझे और स्ट्रांग बना रहे हैं।
हाँ वैसे तो जिसके जितने ज़्यादा दुश्मन उतने वो आगे बढ़ते हैं। <laughs>
तो आप घर में किसको सपोर्ट करते हैं या किसको चाहते हैं कि वो बिग बॉस जीते?
मैं तो ये बार किसी को सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ <laughs> क्योंकि ये बार कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है किसी का गेम, हमेशा चेंज होते रहता है। जैसे लास्ट टाइम था सीधा शुक्ला, उनकी गेम स्ट्रेट फॉरवर्ड थी, कभी चेंज नहीं होता था, कभी रिश्ते चेंज नहीं होते थे।
तो फिर भी अगर एक नाम फिर भी आपको लेना हो तो क्या होगा?
एक नाम लेना हो तो Rahul.
Thank you so much.
Okay thank you.
सबसे पहले तो Fifafooz में आपका बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगी।
Thank you.
तो हमने जैसे कि कल देखा सलमान खान ने बोला कि आ, सलमान खान ने सारे कंटेस्टेंट को बोला कि आपको किसी एक कंटेस्टेंट की राहों में कांटे बिखेरने हैं। हमने देखा राहुल, एजाज और अर्शी ने रुबीना को चुना उसकी राहों में कांटे बिखेरने के लिए। तो आपको क्या लगता है कौन है जो इन तीनों में से सबसे ज़्यादा रुबीना की राहों में कांटे बिखेर सकता है या उसको टक्कर दे सकता है?
राहुल है, क्योंकि राहुल एक स्ट्रांग है और लेकिन कितना भी करने से रुबीना को कुछ इफ़ेक्ट नहीं होगा क्योंकि वो खुद स्ट्रांग है और जितना वो लोग उसके अगेंस्ट होंगे वो उतनी स्ट्रांग होती जाएगी।
तो आपको राहुल का गेम ज़्यादा पसंद है, इसका मतलब रुबीना के अकॉर्डिंग रुबीना का गेम उतना ज़्यादा पसंद नहीं है और आपको लगता है राहुल ज़्यादा उनको टक्कर दे सकते हैं घर में?
नहीं, राहुल कोशिश करता है टक्कर देने की, लेकिन रुबीना अपनी जगह ही बहुत सही है। रुबीना से ज़्यादा स्ट्रांग मुझे कोई नहीं लगता है वो घर में।
अभी जैसे हमने देखा कि सब लोग जो हैं राहुल, एजाज और अर्शी सब जो हैं वो रुबीना को टारगेट कर रहे थे, तो आपको क्या लगता है उसकी गेम पर अब कितना फ़र्क पड़ेगा, वो स्ट्रांग हो जाएगी या उसकी गेम अब वीक हो जाएगी क्योंकि सब उसको टारगेट कर रहे हैं?
सब मिलकर भी एजाज़ है, राहुल है या अर्शी है। अर्शी तो मुझे कुछ लगती नहीं है कि वो सही से गेम खेलती नहीं है। तो ये लोग कितना भी कोशिश कर ले, रुबीना और स्ट्रांग होगी, उसको कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं।
घर में कौन कंटेस्टेंट है जो आपका फेवरेट है या आप चाहती हैं कि वो जीते Bigg Boss?
हाँ, Rubina and Ali.
Thank you so much.
Thank you.
Thank.